हाल ही में सेबी ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किए गए अपने जवाब में कहा था कि 2016 से अडानी ग्रुप के खिलाफ कोई जांच नहीं की जा रही है। इस संबंध में किए जा रहे सभी दावे निराधार हैं। सेबी के इस खुलासे के बाद अडानी मामले को लेकर हमेशा से मुखर रही tmc सांसद Mahua Moitra एक बार फिर हमलावर हो गई हैं। महुआ ने इसे लेकर मंगलवार को एक ट्वीट किया। अपने ट्वीट में महुआ ने लिखा, सेबी की अडानी से इतनी मिली भगत है कि उन्होंने मुझसे झूठ बोला और कहा कि ये जांच कर रहे हैं। वित्त मंत्रालय ने लोकसभा में झूठ बोला। अब सेबी ने सुप्रीम कोर्ट में अपने हलफनामे में कहा है कि वो जांच नहीं कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में झूठ बोलना झूठी गवाही है और लोकसभा में भी झूठ बोलना झूठी गवाही है। आप लिख लो मेरी बात, अडानी को बचाते बचाते सेबी और बीजेपी खत्म हो जाएंगे। महुआ ने अपने ट्वीट में सेबी द्वारा सुप्रीम कोर्ट में दी गई हलफनामे की कॉपी भी शेयर की, साथ ही लोकसभा में वित्त मंत्रालय की जवाब की कॉपी भी शेयर की। बता दें, तृणमूल कांग्रेस सांसद Mahua Moitra लगातार अडानी हिंडनबर्ग के मुद्दे पर केंद्र सरकार को घेरे हुए हैं। मंगलवार को भी उन्होंने केंद्र सरकार और सेबी पर जमकर हमला किया। अपने ट्वीट में tmc सांसद ने केंद्रीय वित्त मंत्रालय द्वारा लोकसभा में दिए गए लिखित उत्तर का हवाला देते हुए आरोप लगाया कि वित्त मंत्रालय ने लोकसभा में झूठ बोला है। इसके साथ ही Mahua Moitra ने सेबी को निशाने पर लेते हुए कहा कि सेबी इंडिया ने मुझसे झूठ बोला था कि वो अडानी मामले की जांच कर रहे हैं, लेकिन उनके सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हलफनामे में साफ कहा है कि वो जांच नहीं कर रहे हैं। दरअसल हिंडनबर्ग रिसर्च ने उद्योगपति gautam adani के नेतृत्व वाली व्यापारिक समूह के खिलाफ धोखाधड़ी, शेयर कीमत में हेरफेर सहित कई आरोप लगाए गए। अडानी समूह ने आरोपों को झूठ बताते हुए खारिज कर दिया था। अडानी ग्रुप का कहना है कि सभी कानूनों का अनुपालन किया गया है। दो मार्च को सुप्रीम कोर्ट ने मार्केट रेगुलेटर सेबी को अडानी हिंडनबर्ग मामले में अपनी जांच पूरी करने और दो महीने के भीतर रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया था। जवाब में सेबी ने छह महीने का समय मांगा था। तब भी महुआ ने ट्वीट करते हुए सेबी को घेरा था। महुआ ने लिखा था, ये क्या मजाक है, सेबी इंडिया अक्टूबर 2021 से इस मामले की जांच कर रही है। जुलाई में उन्होंने मेरी चिट्ठी का जवाब भी दिया था। कोई आश्चर्य नहीं, वे अपने पसंदीदा बिजनेसमैन को बचाने के लिए छह महीने का समय चाहते हैं ताकि मामले को कवर करने के लिए अधिकतम समय मिल सके।